कान में भारीपन और दर्द एक ऐसी समस्या है जिसका सामना आपने कभी ना कभी किया होगा। कई बार लोग इस समस्या को नज़रअंदाज कर देते हैं। वहीं कुछ लोग कान में भारीपन और दर्द होने पर इसे नज़रअंदाज ना करें। अगर आप इस तरह की परेशानी का समय पर इलाज नहीं करवाते हैं तो आप बहरेपन का शिकार भी हो सकते हैं। ऐसे में कान में भारीपन और दर्द होने पर आपको इलाज तुरंत करना चाहिए और इससे राहत पाने के तरीकों को भी अपनाना चाहिए। तो आइए दोस्तों जानते हैं कान में भारीपन और दर्द के कारण और उसको ठीक करने के कुछ तरीके के बारे में आज की हमारी इस वीडियो में। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल knowledge sathi पर। दोस्तों कान पर जब भी किसी तरह का दबाव पड़ता है तो आपको अंदर से कुछ भरा हुआ सा महसूस होने लगता है। ये स्थिति तब उत्पन्न होती है जब कान की यूस्टेशियन ट्यूब अवरुद्ध हो जाती है या ठीक से काम करना बंद कर देती है। हमारे कान में यूस्टेशियन ट्यूब एक पतली सी ट्यूब होती है जो मध्य कान को नाक के पिछले हिस्से से जोड़ती है। यूस्टेशियन ट्यूब दोस्तों ईयर ड्रम के दोनों ओर हवा के दबाव को संतुलित करने में हमारी मदद करती है। ये मध्य कान के स्राव को साफ करने में भी हमारी मदद करती है। दोस्तों यूस्टेशियन ट्यूब तब खुलती है जब कोई व्यक्ति चबाता है, निगलता है या फिर जमाई लेता है। ये हवा के दबाव को कान के अंदर बनने से रोकने में मदद करती है। दोस्तों कुछ परिस्थितियां यूस्टेशियन ट्यूब के कार्य को बाधित कर सकती हैं। इसके परिणाम स्वरूप दोस्तों कान में भारीपन और दर्द, बेचैनी और सुनने में समस्याओं जैसे लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। अब यूस्टेशियन दोस्तों किन परिस्थितियों में अवरुद्ध हो सकता है? तो दोस्तों कान में मैल का जमा हो जाना, कान में घाव या फुंसी होना, कान में पानी या शैम्पू चला जाना, साइनस की परेशानी होना, कान में संक्रमण फैलना, कान के पर्दे में किसी तरीके की परेशानी होना, गले में खराश होना जैसे दोस्तों कुछ कारणों के चलते यूस्टेशियन ट्यूब अवरुद्ध होना शुरू हो जाती है। क्योंकि दोस्तों कान का दर्द एक आम समस्या है, लेकिन इसके होने की संभावना को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। तो चलिए आइए दोस्तों जानते हैं क्या आप वो उपाय अपना सकते हैं जिससे कि आप कान के दर्द, कान को बहना और कान से जुड़ी अन्य समस्याओं को खुद से ही घर पर ठीक कर सकते हैं। दोस्तों कान में दर्द का एक कारण साइनस या सर्दी जुकाम भी होता है। ऐसे में दोस्तों कान के दर्द के पेशेंट को या व्यक्ति को ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, कफ कारक आहार नहीं खाना चाहिए, जंक फूड और बासी भोजन का सेवन भी दोस्तों एकदम आपको बंद कर देना चाहिए। वहीं नहाने के समय पानी या साबुन के कान में जाने से आपको बचना चाहिए। किसी तेज या नुकीली चीज़ को कान में डालने से और कान को साफ करने के लिए भी आपको प्रयोग में नहीं लाना चाहिए। नियमित रूप से प्राणायाम या योगासन करना चाहिए और बहुत तेज आवाज़ में किसी भी चीज़ को सुनने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इससे आपके कान पर एक बुरा असर पड़ता है। अब दोस्तों बात करते हैं कान से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने के लिए कुछ उपायों के बारे में जो कि आप घर पर रहकर अपना सकते हैं। तो इसमें दोस्तों दो से तीन बारीक कटी लहसुन की कलियों को आप सरसों के तेल में गर्म कर लीजिए। इस तेल को ठंडा करके छान लीजिए और इस तेल की दो तीन बूंदें दोस्तों कान में डालने से तुरंत ही आपके कान का दर्द ठीक हो जाता है और आपको उसमें आराम मिल जाता है।
दोस्तों, आप कान के दर्द का घरेलू उपाय प्याज से भी कर सकते हैं। एक चम्मच प्याज का रस हल्का गुनगुना गर्म कर लीजिए। इसकी दो तीन बूंदें कान में डालने से आपको आराम मिलता है। दिन में दो तीन बार दोस्तों आपको इसे अपनाना चाहिए, जिससे कि कान का दर्द आपका पूरी तरह से ठीक हो जाए। दोस्तों, कान दर्द का इलाज आप अदरक से भी कर सकते हैं। अदरक का रस निकाल कर कान में दो से तीन बूंदें डाल लीजिए। ऐसा करने से भी दोस्तों आपके कान का दर्द ठीक हो जाता है और आपको आराम मिलता है। वहीं अदरक को पीस कर दोस्तों जैतून के तेल में आप मिला सकते हैं और इसे छान कर इस तेल के भी दो तीन बूंदे आप अपने कान में डाल सकते हैं। दोस्तों, कान में दर्द तेज हो तो जैतून के तेल से आप घरेलू उपाय कर सकते हैं। जैतून के तेल को हल्का गर्म करके कान में तीन चार बूंदे डालने से आपको आराम मिलता है। कान दर्द से राहत पाने के लिए आप तुलसी के पत्तों का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके लिए आप तुलसी के ताज़ा पत्ते लेकर रस निकाल लीजिए। इसके बाद जो कान दर्द कर रहा है उस, उसमें इस रस की एक दो बूंदें आप डाल सकते हैं। इससे भी दोस्तों आपको कान के दर्द में लाभ होता है। अगर दोस्तों किसी व्यक्ति को कान बहने की समस्या हो तो वह भी कुछ उपाय को अपना सकते हैं। दोस्तों, कान बहने की स्थिति में माजू फल को कूटकर सिरके में उबालकर फिल्टर कर लीजिए, यानी कि छान लीजिए। इसे कान में डालने से कान बहना आपका बंद हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों तिल के तेल का एक भाग और हुल हुल का रस चार भाग मिलाकर आग पर तब तक पका लीजिए जब तक कि तेल आधा ना रह जाए। इस प्रकार दोस्तों इसे छान कर कान में डालने से आपका कान बहने की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाती है। कुछ सरल उपायों की अगर हम बात करें तो आप सूरजमुखी के पत्तों का रस तेल में मिलाकर, इसके लिए आप सरसों के तेल या तिल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। तो सूरजमुखी के पत्तों को दोस्तों आप इन तेल में मिलाकर कान में डालने से दोस्तों आपके कान का बहना रुक जाता है, यानी कि दोस्तों घर पर ही आप इनका इलाज कर सकते हैं और इन्हें ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नीम के तेल में रुई को भिगोकर कान में रखने से भी कान का बहना आपका जल्द ही बंद हो जाता है, जो कि दोस्तों एक बहुत ही आम उपाय है जिसको आप अपना सकते हैं कान बहने की समस्या को रोकने के लिए। दोस्तों अगर आप इन सब उपायों को नहीं अपनाना चाहते हैं या ये सभी चीज़ें आसानी से उपलब्ध नहीं होती हैं आपके घर के आसपास में, तो दोस्तों आप बाज़ार में बने बनाए ईयर ड्रॉप खरीद सकते हैं, जैसे कि दोस्तों वैद्यनाथ, हिमालय और डाबर जैसी कई सारी कंपनियां दोस्तों कान की समस्याओं के लिए ईयर ड्रॉप्स बनाती हैं, जो कि आपको पचास से सौ रुपये में मिल जाते हैं। तो दोस्तों इन ईयर ड्रॉप को भी आप घर पर खरीद कर ला सकते हैं और दोस्तों इनसे आप अपनी कान की समस्या को घर पर रहकर ही ठीक कर सकते हैं। अब दोस्तों कुछ उपाय कान की समस्याओं से बचने के लिए, तो दोस्तों जैसा कि हम शुरू में भी आपको बता चुके हैं, लेकिन दोस्तों कुछ और भी सावधानियां आपको अपनानी चाहिए, जैसे कि कान में इन्फेक्शन से बचाव के लिए बीमार लोगों से दूर रहें। ब्रेस्ट फीडिंग से दोस्तों बच्चों को कान के इन्फेक्शन से सुरक्षा मिलती है, यानी कि वो बच्चे जिनको कान में दिक्कत है तो दोस्तों अगर वो अपने माता का दूध पीते हैं दोस्तों तो वहाँ पर उनको काफ़ी हद तक कान से जुड़ी समस्याओं में आराम मिलता है। उसके अलावा दोस्तों बाहरी वस्तुओं को अपने कान से दूर रखें, जिससे कि आपके कान का पर्दा डैमेज ना हो। अगर आप जानते हैं दोस्तों तो आप अत्यधिक शोर शराबे वाली जगह में जाने से बचें और यदि आप वहां जाते हैं तो अपने कानों में आप रुई का प्रयोग कर सकते हैं। स्विम ईयर से बचने के लिए दोस्तों पानी के बाहर आने के बाद अपने कानों को अच्छे से सुखा लीजिए। इसके अलावा अपने सिर को एक तरफ झुकाकर पानी को अपने कान से निकालने का प्रयास करें, क्योंकि दोस्तों कान एक नाजुक अंग होता है, इसलिए कान में दर्द होने पर उसे ज़ोर ज़ोर से हिलाने से बचें। कान में कोई भी नुकीली चीज़ ना डालें। कान में जमे मैल को बाहर निकालने के लिए ईयरबड्स बहुत अंदर तक ना ले जाएं और बाहर से इसका प्रयोग करें। और समय-समय पर दोस्तों एक कान के डॉक्टर के पास जाकर आपको कान की जांच भी कराते रहना चाहिए, जिससे कि आपको कान से जुड़ी समस्याएं उत्पन्न होने की संभावना ना रहे। दोस्तों यदि आपको इन उपायों से लाभ नहीं होता है, अगर आप इन उपायों को अपना रहे हैं, आपको लाभ नहीं मिल रहा है, तो तुरंत आपको किसी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, परामर्श लेना चाहिए और इसके लिए दोस्तों आपको अपने इलाज को करना चाहिए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि ऐसी ही और भी हमारी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे चैनल knowledge sathi के साथ। वीडियो में आप सभी अंत तक बने रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।